ओम गंगर्पतै नम आज बुथवार के दिन आई ये सुनते हैं गरेश जी की यह कथा जिसे किसी भी ब्रद या अन्य किसी कथा को सुनने के बार अनिवार्य रूप से सुना जाता है गरेश जी की पूजा के उप्रान बिनायक जी की कथा गरेश जी की कथा को सुनना अतियंत ही शुभ होता है एक बार गरेश जी महाराज एक सेच जी के खेत में से जा रहे थे तो उन्होंने बारह दाने अनाज के तोड़ लिए फिर गरेश जी के मन में पस्तावा हुआ कि मैंने तो सीठ जी के यहां चोरी कर ली तो गरेश जी सीठ जी के बारह शाल की नौकरी करने लग गए एक दिन सिठानी राक से हाथ धोने लगी तो गरेश जी ने सिठानी का हाथ पकड़ कर मिट्टी से हाथ धुला दिया सिठानी से जी से बोली कि ऐसा क्या नौकर रखा है नौकर होकर उसने मेरा हाथ पकड़ लिया सिठ जी ने गरेश को बुला कर पूछा कि तुमने सिठानी का हाथ क्यों पकड़ा तो गरेश जी ने बोला कि मैंने तो एक सीठ की बात बताई है राक से हाथ धोने से घर की लचमी नाराज होकर घर से चली जाती हैं और मित्ती से हाथ धोने से आती हैं सिठ जी ने सोचा कि गरेश है तो सच्चा थोड़े दिन बाद कुम्भ का मेला आया सेठ जी ने कहा गरेश सेठानी को कुम्भ के मेले में असनान करा कर ले आओ सेठानी किनारे पर बैठ कर नहा रहे थी तो गरेश जी उनका हाथ पकड़ कर आगे दुब की लगवा लाए घर आकर सिठानी ने सेठ से कहा कि गरेश ने तो मेरी इज़त ही नहीं रखी और इतने सारे आदमियों के बीत में मुझे घसीट कर आगे पानी में ले गए तब सेठ जी ने गरेश जी को पूछा कि ऐसा क्यों किया तो गरेश जी ने कहा कि सेठानी किनारे बैठ कर गंदी पानी से नहा रही थी तो मैं आगे अच्छे पानी में डुबकी लगवा कर ले आया हूँ इससे अगले जन में बहुत बड़े राजा और राजपाट मिलेगा सेठ जी ने सोचा कि गरेश है तो सच्चा एक दिन घर में पूजा पाठ हो रही थी हमन हो रहा था सेठ जी ने गरेश को कहा कि जाओ सेठानी को बुला कर ले आओ गरेश सेठानी को बुलाने गए तो सेठानी काली चुनरी ओड़ कर चलने लगी तो गरेश जी ने काली चुनरी फार दी और कहा कि लाल चुनरी ओड़ के चलू सेठानी नाराज होकर सो गए सेठ जी ने आकर पूछा क्या बात है तो सेठानी ने बोला कि गरेश ने मेरी चुनरी फार दी सेठ जी ने गरेश को बुला कर बहुत डाटा और कहा तुम बहुत बदमासी करते हो तो गरेश जी ने कहा पूजा पाठ में काला वस्त्र नहीं पहनते हैं इसलिए मैंने लाल वस्त्र के लिए कहा काला वस्त्र पहनने से कोई भी सुभकाम सफल नहीं होता है फिर सेठ जी ने सोचा कि गरेश है तो समझदार एक दिन सेठ जी पूजा करने लगे तो पंडित जी ने बोला कि ओ गरेश जी की मूर्ती लाना भोल गया अब क्या करें तो गरेश जी ने बोला कि मेरे को ही मूर्ती बना कर विराज मान कर लो आपके सारी काम सफल हो जाएंगे यह बात सुनकर सेठ जी को भी बहुत गुसा आया और ओ बोले कि तुम तो अब तक सिठानी से ही मजाक करते थे मेरे से भी करने लग गए तो गरेश जी ने कहा मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ मैं सच कह रहा हूँ इतने में ही गरेश ने गरेश जी का रूप धारड कर लिया और सेठ तथा सिठानी ने ही गरेश जी की पूजा की पूजा खत्म होते ही गरेश जी अंतर ध्यान हो गए सेठ सिठानी को बहुत धोखा हुआ और उन्होंने कहा की हमारे पास तो गरेश जी रहते थे और हमने उनसे इतना काम कराया तो गरेश जी ने सपने में आकर सेठ जी को कहा की आपके खेत में से मैंने बारह अनाज की दाने तोड़ लिये थे उसी का दोस उतारने के लिए मैंने आपकी यहां काम किया था सेठ जी के करोडों की माया हो गए ही गरेश जी महाराग जैसा सेठ जी को दिया वैसा सब को देना कहते को सुनते को और सारे परिवार को दे देना बुधवार का दिन ब्रत रखने के लिए उत्तम माना गया है इस दिन बुधदेव के साथ भगवान गरेश की पूजा की जाती है मान्यता की अंसार बुध्वार के दिन ब्रत रखने से जीवन मंगल मै हो जाता है ऐसा कहा जाता है कि इस दिन ब्रत रखने से बुध्धी में बृध्धी होती है पौरारिक मान्यता की मुताबिक बुध्धुवार के बृध की सुरुवात स्विशाखान सुत्र बुध्धुवार से होनी चाहिए ऐसा कहा जाता है कि जो इनसान बिधी पूरवक बुध्धुवार का बृध्ध रखने से जीवन में शुक्षान्ती बनी रहती है तथा व्यक्ति सम्रिद साली बनता है यह ब्रत रखने से किसी भी व्यक्ति को कभी धन-धान्य की कमी नहीं होती बुध्वार का ब्रत रखने से विभिन छेत्रों में शफलता मिलती है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसी लाइक करें कमेंट करें शेयर करें हमारे चैनल भक्ति गाथा को सब्सक्राइब करके बिल नोटिफिकेशन आल पर सिट करने ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुच सके धन्यवाद